Hello engineers, welcome to the world of civil Guruji. Civil engineer training institute में आप सभी का स्वागत है। मैं सुदीप कुमार अग्रवाल, स्ट्रक्चर डिजाइनर, और आप सभी के लिए CivilGuruji. आज का टॉपिक है bar bending schedule of stirrup, वो भी एक्सेल में। थोड़ा सा और एक्यूरेट हूं तो बोलूंगा कटिंग लेंथ निकाल रहे हैं किसका, स्टिरअप का, वो भी एक्सेल में। सबसे पहला क्वेश्चन, एक्सेल में हम क्यों निकालें? एक्सेल में निकालने का फायदा क्या होता है? जैसे आपने लास्ट क्लास में देखा होगा कि bar bending schedule आपने पूरा मैनुअली निकाला, आपने देखा कि इसको पूरा कैसे सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करने के तरीके जाने। परंतु अब मैं एक ही पैटर्न है, ये देखिए, जैसे मैं ये दूसरा क्वेश्चन, इसको भी सॉल्व करने का तरीका सेम है, तो हर बार सेम तरीके से सॉल्व करना, तो उससे अच्छा एक कैलकुलेटर बना देते हैं जो उस पैटर्न को समझ सके, या फिर अपन लोग स्टेप रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसमें बता रहे हैं कि पहले क्या करना है, दूसरे स्टेप में क्या करना है, तीसरे स्टेप में क्या करना है, वो खुद से सॉल्व करेगा। तो उसके लिए एक्सेल बना सकते हैं। फिर से पॉइंट समझना, एक्सेल हम किस किस चीज़ के लिए बना सकते हैं, जिस भी चीज़ का पैटर्न सेम हो। जैसे कि एक कॉलम है, ये दूसरा कॉलम है, इस तरह से घर में बहुत सारे अलग अलग कॉलम्स होंगे, उसी तरह से अलग अलग बीम्स होंगे, सबका स्टीरअप निकालने का तरीका तो सेम होगा। तो कहीं ऐसा है तो हम उसका एक एक्सेल बना दें और वो पूरे को इकट्ठा सॉल्व करने के लिए तैयार हो जाए। आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ गिवन डाटा लिखना पड़ेगा, सॉल्यूशन अपने आप आएगा। एक बार देख लेते हैं कि कैसे सॉल्व होता है। जैसे कि सर ने डिस्कस भी किया है कि आपको सेंटर टू सेंटर का डिस्टेंस निकालना है, तो वैसे ही ए निकाले। ए क्या हो रहा है, सेंटर से स्टीरअप के सेंटर तक, तो आपका तीन सौ जो सेक्शन का डायमेंशन है, minus forty cover, minus forty cover, minus four, minus four, इस तरह से आप ए निकाले। सिमिलरली बी निकालेंगे, उसके बाद आप कटिंग लेंथ निकालेंगे। कटिंग लेंथ क्या हो जाएगा, two A plus B plus hook length. अब यहाँ पर एक पॉइंट आती है, यहाँ पर बेंड डिडक्शन नहीं हो रहा। यहाँ पर बेंड डिडक्शन क्यों नहीं हो रहा, हम लोग एज पर I S code चल रहे हैं, I S code bend deduction की बात नहीं की है फॉर स्टीरअप के केस में। अब स्टीरअप के केस में वो बेंड डिडक्शन नहीं किया, कभी आप साइड जाएंगे तो बेंड डिडक्शन भी होगा, हो सकता है आपको वही फॉलो करना पड़े। उसके बारे में और जानना है तो आप कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स या फिर गुरुजी के खजाने में जाके देख सकते हैं, उसमें पूरा बताया गया है कि स्टीरअप में बेंड डिडक्शन कैसे हो सकता है, उसका भी एक्सेल अलग बनेगा तो उसको कैसे बना सकते हैं। आपको और जानना है इसके बारे में तो कॉल करो nine triple one double zero one two three four में। अभी बढ़ते हैं आगे इसी टॉपिक में। अब तो गिवन कंडीशन क्या क्या है अपने पास, गिवन चीज़ें क्या क्या हैं वो समझते हैं। सबसे पहले एक कॉलम का डायमेंशन दिया हुआ है जो कि आपका three hundred cross two fifty है। दूसरी चीज़ आपको पता है टू लेग स्टीरअप है। कॉलम के मेन रेनफोर्समेंट आपको पता होगा, जैसे कि यहाँ पर ट्वेल्व एम एम हो या फिर जो भी हो। उसके बाद आपका जो ये रेड रंग का जो स्टीरअप दिख रहा है उसका डायमीटर पता है एट एम एम। ये चीज़ें आपकी गिवन हो गई, मतलब आपको मेन क्या क्या चाहिए कि वो टू लेग्ड है कि फोर लेग्ड है। दूसरी चीज़ कि कॉलम का डायमेंशन क्या है। तीसरी चीज़ आप कौन से एम एम की बार से स्टीरअप बना रहे हैं। ये तीन चीज़ आपको मेन चाहिए। यही सब चीज़ आपको एक्सेल में इनपुट करना पड़ेगा। तो चलते हैं आप एक्सेल में।
तो हम एक्सेल में आ गए। एक्सेल में आते ही सबसे पहला काम है कि उसको नाम देना कि किस चीज़ को हम सॉल्व कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, स्टीरअप सॉल्व कर रहे हैं, टू लेग स्टीरअप। तो यहाँ नाम दे देंगे। जैसे ही मैं सेल को सिलेक्ट किया हूँ, मर्ज एंड सेंटर किया हूँ। अब इसका नाम दे रहा हूँ क्या, two leg stirrup, two leg stirrup नाम दे दिए। चाहें तो सेल को थोड़ा सा बड़ा करना है तो सेल को बड़ा कर सकते हैं इस तरह से। क्या किए, उस सेल पे क्लिक किए, किनारे गए और यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप किए क्लिक करके। सिलेक्ट करके चाहे तो बोल्ड कर सकते हैं पूरे को, अंडरलाइन कर सकते हैं, एक शेड दे दिए, कलर दे दिए। अब जैसे कि मैंने बताया था कि सबसे पहले क्या मेंशन करेंगे कि उसका सेक्शन क्या है, कि अपन किस चीज़ को सॉल्व कर रहे हैं, उसका डायमेंशन क्या है। क्रॉस सेक्शन लिख सकते हैं। अब मैं क्रॉस सेक्शन के आगे मेंशन नहीं कर रहा हूँ कि ये बीम का है कि कॉलम का, क्योंकि ये दोनों को बना सकता है। आपको सिर्फ अकेले बीम के लिए नहीं बन रहा, सिर्फ अकेले कॉलम के लिए नहीं, दोनों के लिए इकट्ठा एक्सेल बन रहा है। जैसे कि अभी हमारे पास डायमेंशन क्या था, three hundred cross two fifty, तो मेंशन कर देंगे जो सेक्शन वहाँ था। अब उसके बाद अपन को क्या पता रहता है, डाया ऑफ मेन बार, मतलब जो आपकी मेन बार है उसका डायमीटर कितना है, जो कि अपने केस में कितना है, ट्वेल्व एम एम। अब उसके बाद जो स्टिरप की बात हो रही है, स्टिरप का डायमीटर कितना है, स्टिरप का डायमीटर कितना है, एट एम एम, तो एट लिख दिए। अब इसके बाद क्या, क्लियर कवर कितना लिए है, क्लियर कवर कितना है, फोर्टी एम एम। तो अब देखिए इतना ही चीज आपको इनपुट करना रहेगा हरदम। इसके बाद की चीज एक बार हम फॉर्मूला बना देंगे, उसके बाद कभी कैलकुलेशन नहीं करना पड़ेगा, कहीं सेम पैटर्न का यूज हो रहा है। फिर से मेंशन कर रहा हूँ, एक्सेल कब काम आता है आपको, जब एक ही तरह का आपको बहुत सारी चीज़ें सॉल्व करना है। कहीं वो हर बार हर केस डिफरेंट होने वाला है तब आपके लिए एक्सेल नहीं है। एक्सेल तभी है जब एक पैटर्न, जैसे अभी मैं टू लाख डिस्टर्ब कर रहा हूँ, आगे भी आपको टू लाख डिस्टर्ब करना है तो उसके लिए सेम पैटर्न यूज़ होगा। अभी जो मैं टू लाख डिस्टर्ब सॉल्व कर रहा हूँ वो I S code के रेफरेंस से सॉल्व कर रहा हूँ। कहीं आपको भी I S code के रेफरेंस से आगे भी कभी सॉल्व करना पड़े तो ये काफ़ी है। कहीं कुछ और तरीके, जैसे साइट में दिखता है बैंड डिडक्शन का भी कई बार यूज़ किया जाता है, कहीं उस तरीके से यूज़ करना है तो उसके लिए एक नया एक्सेल बनाएंगे, वो एक्सेल उस पैटर्न के लिए हरदम परमानेंट रहेगा। अब इसमें मैं थोड़ा सा मार्किंग कर देता हूँ कि मुझे क्या क्या हरदम एंट्री करना रहेगा। मेरा स्टार्टिंग से एक ही पैटर्न है कि जो जो एंट्री करना है उसको मैं रेड रंग से मार्क कर देता हूँ इस तरह से। अब इसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैं थ्री हंड्रेड के आगे एम एम लिखा हो तो ज़्यादा अच्छा लगे, क्लियर कवर के आगे एम एम और डाया ऑफ बार के आगे हैश लगा, तो मैं उसको जल्दी से कर देता हूँ। आपको ये चीज़ पूरा डिटेल में सीखना है तो आपको एक कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स या फिर गुरुजी के खजाने में बहुत आसानी से पूरा डिटेल में बताया जाता है।
तो अब थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा दिख रहा है, थोड़ा सा इंटरेक्टिव दिख रहा है कि कौन सा एम एम अपन लोग को यूज़ करना है, कहाँ पर सेक्शन दिया हुआ है, कहाँ पर बार का डाया दिया हुआ है। मैं डायरेक्ट यहाँ कटिंग लेंथ की बात करता हूँ, कहीं आपको और अच्छा लिखना है तो इस तरीके से आप पूरा लिख सकते हैं। Serial number, description, shape of bar, number of items, dia of bar, cutting length, पूरा लिख सकते हैं। ये आपको काम आता है, आगे कभी सॉल्व करना है तो यहीं से डाटा कॉपी पेस्ट कर सकें उसके लिए। यहाँ पर अपनी simple two leg stirrup, shape of bar, एक लेक्चर में शेप ऑफ बार के बारे में ही पूरा बताया है कि शेप कैसे दिया जा सकता है। आइटम अभी कुछ बताने की जरूरत नहीं है, डाया भी कुछ डाया आपको लेना है तो यहाँ से ले सकते हैं, इक्वल टू दबाए और डाया ऑफ स्टिरअप ले लिए। सीधा जो इंपॉर्टेंट है अभी आपके लिए कटिंग लेंथ। कटिंग लेंथ कैसे निकालते हैं, सबसे पहले इसको थोड़ा सा अभी सिंपल करने के लिए, जैसे आपने मैनुअल कैलकुलेशन में किया था, ए बी निकाला था, उसी पैटर्न में चलते हैं। ए is equal to क्या हो गया था आपका, यहाँ से देख सकते हैं ए की वैल्यू क्या थी आपकी, three hundred minus forty minus forty minus four minus four. अब ये समझना जरूरी है three hundred minus forty minus forty क्या है। थ्री हंड्रेड क्या हुआ आपका डायमीटर, थ्री हंड्रेड क्या हुआ सेक्शन का डायमेंशन, फोर्टी क्या है ये क्लियर कवर और ये क्लियर कवर, और फोर क्या है आपने जो स्टिरप, जो आठ एम एम की स्टिरप थी उसका ऊपर का हिस्सा ये फोर माइनस हुआ और यहाँ पर फोर माइनस हुआ। तो अब यही चीज हमें एक्सेल में करना है, परंतु हमें लिखना नहीं है थ्री हंड्रेड। अब वही सेम चीज हम एक्सेल में सॉल्व करने जा रहे हैं, परंतु अब एक्सेल में हम कोई सा भी डायमेंशन, कुछ भी चीज एंट्री नहीं करेंगे, जो आपका रेड रंग से दिख रहा है उसी से वैल्यू लिया जाएगा। जैसे इक्वल टू प्रेस किया, section three hundred minus clear cover दो बार, clear cover minus clear cover minus dia of stirrup minus dia of stirrup का half minus dia of stirrup का हाफ। देखिए बी थ्री क्या है थ्री हंड्रेड, बी सिक्स क्या है minus forty minus forty, B five by two मतलब फोर माइनस फोर। तो इस तरह से आपका ए निकल गया। अब मैं उम्मीद करता हूँ आप बी भी आसानी से निकाल पाएंगे। मैं जल्दी से निकाल देता हूँ बी को बी को भी। यहाँ पर चार, जैसे मैंने एट बाई टू का दो बार माइनस किया है, माइनस फोर माइनस फोर, चाहूँ तो वो माइनस एक बार भी कर सकता हूँ, परंतु अभी क्या करना है, जो आपने मैनुअल सॉल्व किया है उसी पैटर्न को सेम रखने के लिए यहाँ पर मैं दो बार सॉल्व कर रहा हूँ। ये हो गया। अब आपको कटिंग लेंथ का फॉर्मूला पता है, कटिंग लेंथ का फॉर्मूला पता है, नहीं पता तो एक बार फिर से देख लेते हैं। कटिंग लेंथ कैसे निकालते हैं, कटिंग लेंथ निकालते हैं two A plus B plus hook length.
सेम तरीके से अब आते हैं वापस एक्सेल में, एक्सेल में सॉल्व करते हैं। मैं वहीं के फॉर्मूले को यहाँ ले आया हूँ जिससे आसानी हो आपको समझने में। इक्वल टू सबसे पहले टू इंटू ब्रैकेट दिए A plus B, A plus B bracket बंद, plus hook length, hook length क्या है two into twelve into diameter of stirrup, enter. देखिए दोनों आंसर मैच कर लिया। अब कहीं यही चीज़ कटिंग लेंथ हम अधिकतर मीटर में निकालते हैं, मीटर में निकालना होता तो एक ब्रैकेट स्टार्टिंग में डाले, मतलब क्या करना है थाउजेंड से डिवाइड करना है, एक ब्रैकेट एंड में डाले डिवाइड बाय वन थाउजेंड, तो ये आपका आंसर मीटर में निकल गया। अब मैं इसी को एक लाइन में सॉल्व करना होता, क्या हो रहा है यहाँ पर इन दो फॉर्मूले से रिलेट कर रहे हैं, चाहे तो अपन लोग डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, जैसे equal to two into A की वैल्यू निकालने का तरीका three hundred minus clear cover minus clear cover minus dia of bar का half minus dia of bar का मतलब डाया ऑफ बार यहाँ पर जो बार यूज हो रही है स्टीरअप की बात हो रही है, हाफ। यहाँ से आपका ए निकल गया, प्लस बी निकालना है तो two fifty minus forty minus forty minus stirrup का हाफ करना है दो बार, eight by two minus eight by two, ये हो गया आपका two A plus B plus two into twelve into hook, ये आंसर निकल गया आपका सेम डिवाइड बाय थाउजेंड, तो ये आपका मीटर में निकल गया। चाहिए तो आप इनको भी मीटर में दिखा सकते हैं, इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। अब चाहें तो उसका टोटल लेंथ, कटिंग लेंथ और यूनिट वेट भी निकाल सकते हैं। और डिटेल में सीखना है तो आप कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स या फिर गुरुजी के खजाने में इसको पूरा डिटेल में सॉल्व करना सीखेंगे।
और भी इसी तरह के लेक्चर आपको चाहिए तो बने रहिए CivilGuruji के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह के और भी कंटेंट आपको मिलते रहेंगे। आपको और भी ज़्यादा डिटेल में चीज़ें चाहिए तो कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स या फिर गुरुजी के खजाने में जाइए, एनरोल होइए उसमें, या फिर आप हमारी वेबसाइट में W W W dot civil Guruji dot com में जाएं, या फिर एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पर भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलते रहेगी as a form of news feed और नोटिफिकेशन। मिलते हैं अगले लेक्चर में, जब तक के लिए बने रहिए CivilGuruji के साथ। जय हिंद, जय भारत।